अब हम जानेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो धन कारक कौड़ियां होती हैं इनको आप अपने पर्स में रख करके चमत्कारी लाभ इसका कैसे ले सकते हैं। आइए समझते हैं। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 8 दिसंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है मार्गशीर्ष का, तिथि शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है मूल, योग है शूल और करण है बव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार अच्छा चलेगा, आर्थिक स्थिति बहुत ही मजबूत और प्रसन्नतादायी रहने वाली है। आज आलस्य से बचकर के काम करेंगे तो दिन आपका अच्छा बीतेगा। गणेश जी की आराधना से आपको फायदा मिलने वाला है, इन्वेस्टमेंट से आपको दूर रहना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए महत्वपूर्ण विचार विमर्श आज आप कर पाएंगे। लक्ष्य को ध्यान में रख करके काम करने से आपको सफलता आज मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती दिखाई देती है। परिवार में असंतोष का वातावरण आज सिद्ध स्थापित हो जाए, लोग आपसे नाराज रहें, कुछ ऐसी स्थिति बनती दिखाई देती है। इससे बचने के लिए भगवान शिव की पूजा आराधना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगी। तो शिव महिम्न स्त्रोत का पाठ करें। दूसरों के वाद विवाद से बचना आपके लिए बहुत ही जरूरी होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य में विघ्न बाधा आने के योग दिखाई देते हैं। समाज में आपके कार्यों को लेकर के आपकी आलोचना भी हो सकती है। व्यापार में हानि की आशंका है। ब्राह्मण को पीले वस्त्र का दान करना और ओम विष्णवे नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। धन का व्यय करने से आप बचिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज सब कुछ आपके पक्ष में होते हुए भी मन थोड़ा सा अप्रसन्न रहेगा, दुखी रहेगा। व्यापार व्यवसाय में ध्यान देने की आवश्यकता है। खर्च जो है अनावश्यक रूप से बढ़े रहेंगे। ओम जूम सह पालय पालय, ये महामृत्युंजय मंत्र का बीज मंत्र है, इसका आपको संक्षिप्त मंत्र है, इसका आपको जाप आज 108 बार करना चाहिए। कार्य की रुकावट से आप बहुत ज़्यादा तनावग्रस्त, चिंतित और विचलित ना हो।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
सिंह राशि, कार्य की दृढ़ता को लेकर के आज थोड़ा सा मन में डाउट आ सकता है। काम सफल होने को लेकर के मन में थोड़ा सा आज आपको डाउट आ सकता है। तो ऐसे में आपको बहुत ही डिटरमाइंड होकर के पूरा दृढ़ संकल्प लेकर के काम में लगना चाहिए। नौकरी में बदलाव तथा पदोन्नति के योग नौकरी पेशा लोगों के लिए बन रहे हैं। ओम व्रीम बृहस्पतये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पारिवारिक जिम्मेदारियों से मुंह ना मोड़ें। कन्या राशि, मित्रों के सहयोग से समस्या का समाधान हो सकेगा। व्यापार में प्रगति के योग है, दुस्साहस नहीं करना चाहिए। आर्थिक निवेश लाभदायी सिद्ध रहेगा। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य क्लीं ओम, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। पिता से वाद विवाद संभावित है, इससे आपको बचना चाहिए।
तुला राशि, जीवन साथी की भावनाओं को समझें। व्यापारिक स्थिति आशाजनक आपके पक्ष में रहेगी। भेंट उपहार आज कुछ मिल सकता है। धार्मिक आस्था आपके लिए बढ़ेगी। ओम एंग ह्रीं क्लीं चामुंडाई विचय ओम, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा कोई भी काम न करें जिससे बड़े बुजुर्गों के दिल को, उनकी भावना को ठेस पहुंचे। वृश्चिक राशि, मानसिक दृढ़ता से निर्णय लेकर के आप काम करें। समय आपके लिए अनुकूल है, उसका सदुपयोग करना चाहिए। यश मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। छोटी यात्राएं आज आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होने वाली हैं। धनुराशि, पठन पाठन में रुचि बढ़ेगी। अनुकूलता के कारण मन में प्रसन्नता रहेगी। परिचय क्षेत्र का विस्तार होगा। व्यापार में लाभकारी परिवर्तन हो सकता है। कुमारी कन्या को मिष्ठान भोजन कराएं और दुर्गा चालीसा का पाठ करें। कठोर वचन बोलने से किसी को भी आज आपको बचना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों को व्यापार की जो नई गतिविधियां हैं वो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगी। बुद्धि चातुर्य से आप अपने काम में आ रही बाधाओं को, कठिनाइयों को दूर कर पाएंगे। शनि भार्या स्त्रोत का पाठ करिए और किसी भी व्यक्ति का उपहास न करें, यानी मजाक न उड़ाएं। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने संबंधों में यश की वृद्धि होगी। जीवन साथी के व्यवहार में अनुकूलता रहेगी। व्यापार में अधिक लाभ प्राप्ति के योग आपके लिए दिखाई देते हैं। जोखिम के कार्य से आपको बचना चाहिए, यानी आज रिस्क लेने वाले काम से आपको दूर रहना होगा। सुंदरकांड का पाठ करें। व्यर्थ की यात्रा को आज आपको टाल देना चाहिए। मीन राशि, संबंधियों के कारण आपकी कीर्ति बढ़ेगी। नए प्रस्ताव मन में उत्साह पैदा करेंगे। खान पान में सावधानी रखें। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। भैरव आराधना करें। निवेश करने से बचना चाहिए। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो धन कारक कौड़ियां होती हैं इनको आप अपने पर्स में रख करके चमत्कारी लाभ इसका कैसे ले सकते हैं। आइए समझते हैं। कुछ आ, ऐसी चमत्कारी चीजें भी हमारे शास्त्रों में बताई गई हैं जिन्हें पर्स में या तिजोरी में या धन के स्थान पर रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इन चीजों के चमत्कारी प्रभाव से महालक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है और धन की बरकत सदैव बनी रहती है। धन सम, धन संबंधी कार्यों में विशेष सफलता पाने के लिए कुछ नियमों के साथ ही प्राचीन उपाय किए जाएं तो गरीब व्यक्ति की किस्मत बदलने में भी अधिक समय नहीं लगता। शास्त्रों के अनुसार कई चीजों के चमत्कारी उपाय बताए गए हैं। इन्हीं चीजों में से एक खास चीज है लक्ष्मी की प्रिय कौड़ी। महालक्ष्मी समुद्र मंथन के समय प्रकट हुई थी और कौड़ी भी महासागर के तटों से ही प्राप्त होती है। लक्ष्मी और कौड़ी दोनों ही समुद्र से प्रकट होती हैं। इसी वजह से महालक्ष्मी को कौड़ी जो है वो अत्यंत प्रिय है।
यदि कौड़ी को सिद्ध करके मां लक्ष्मी की पूजा में, साधना में सिद्ध करके उसको पर्स में रखा जाए तो लक्ष्मी कृपा किसी भी व्यक्ति को जल्दी ही मिल सकती है। कौड़ी को पर्स में रखने से पहले की विधि क्या है, ये समझना बहुत जरूरी है। विधि विधान जो आपको मैं बताऊं, इस हिसाब से अगर आप इसको सिद्ध करते हैं और उसको फिर अपने पर्स में स्थापित करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। आमतौर पर कौड़ियां महासागर के तटों से ही प्राप्त होती हैं। प्राचीन समय में इन कौड़ियों का उपयोग कई प्रकार के खेलों में प्रमुखता से किया जाता रहा है। उस समय चौपड़ का खेल जो है वो बहुत ही लोकप्रिय था। इस खेल में कौड़ियों का उपयोग पासों के तौर पर किया जाता था। इसी तरह के खेलों में कौड़ियों का उपयोग की वजह से ही कौड़ी जो उस समय में बहुत महंगी हुआ करती थी। पहले रुपए पैसे का आदान प्रदान भी जो है वो कौड़ी के रूप में ही किया जाता था। पुराने समय में कौड़ी का उपयोग स्त्रियों के श्रृंगार में भी किया जाता था। मुख्य रूप से कौड़ियों की माला बनाई जाती थी। इसके साथ ही घर की साज सज्जा में भी इनका प्रयोग किया जाता था और आज भी इस कार्य में इनका उपयोग किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में कोई ग्रह अशुभ प्रभाव देने वाला है और उसकी आय पर बुरा प्रभाव अगर पड़ रहा है तो कुंडली में अशुभ ग्रह को ठीक करने के लिए सही ज्योतिषीय उपचार करना चाहिए। इसके अलावा धन की देवी महालक्ष्मी का ये जो उपाय मैं आपको बताऊं, ये उपाय श्रेष्ठ फल देने वाला है, इससे तो अवश्य ही किया जाना चाहिए। नियमित रूप से किसी विशेष शुभ मुहूर्त में देवी लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अवश्य करनी चाहिए। साथ ही जो उपाय आपको बताऊं इसको ध्यान से सुने और इसको प्रयोग में लाएं। इससे पैसे से जुड़ी हुई आपकी समस्या जो है वो दूर हो सकती है। तो करना क्या है, किसी भी शुभ मुहूर्त में बाजार से दो पीली कौड़ियां आप लेकर के आइए और किसी भी पूजन सामग्री की दुकान पर ही आपको बहुत आसानी से मिल जाती है। घर ला करके विशेष दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके नित्य कर्मों से निर्वृत्त होकर के महालक्ष्मी के पूजन की आप तैयारी करें। पूजा करते समय देवी लक्ष्मी का चित्र या मूर्ति अपने सामने रखें। मूर्ति के साथ ही दोनों पीली कौड़ियों को भी आप लक्ष्मी जी के चरणों में रखें। अब विधि विधान से देवी लक्ष्मी की पूजा करें और पूजा कर लेने के बाद दोनों पीली कौड़ियों को अलग-अलग लाल कपड़े में बांध लें। एक कौड़ी को घर में आप वहां रखें जहां आप धन रखते हैं, दूसरी कौड़ी आप अपने पर्स में रख सकते हैं या आप अपने ऑफिस में, अपने ऑफिस के लॉकर में, कैश बॉक्स में, ड्रॉर में कहीं भी रख सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार यदि कोई व्यक्ति कौड़ी को अपने शरीर पर धारण करता है या अपने पास रख लेता है तो उस पर बुरी नजर का प्रभाव नहीं होता। इसके साथ ही ऐसे लोगों पर महालक्ष्मी के साथ-साथ सभी देवी देवताओं की विशेष कृपा भी बनी रहती है। यदि किसी व्यक्ति को सड़क पर कौड़ी गिरी पड़ी मिल जाए तो यह बहुत ही शुभ होता है और ऐसी कौड़ी को संभाल करके जरूर रख लेना चाहिए।
तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर आप ज़रूर किया करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभव। नमस्कार।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।